क्लास टेंथ के लिए ये चैप्टर है, क्लास टेंथ का Bihar Board से, The Pace for Living, जीवन की रफ्तार, ज़िंदगी किस रफ्तार से आगे बढ़ती है, ये लिखा है R.C. Hutchinson ने। ठीक है, बहुत अच्छे कवि, बहुत अच्छे लेखक हैं R.C. Hutchinson, उन्होंने लिखा है। ब्रिटिश नॉवलिस्ट हैं, इंग्लैंड के नॉवलिस्ट हैं। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं और अच्छे से समझते हैं। Pace for Living बहुत ही बढ़िया रचना है, अच्छा लगेगा सुनने में और कुछ सीखने को भी मिलेगा। R.C. Hutchinson a British novelist, ये एक ब्रिटिश, ब्रिटेन के, इंग्लैंड के नॉवलिस्ट हैं, उपन्यासकार हैं। Exhibits an exceptional flair of for touching the sensitive issues of the contemporary society. ये जो कंटेम्प्रेरी सोसाइटी है, समकालीन जो समाज है, मतलब अभी के वर्तमान का जो समाज है, या जिस समय इन्होंने ये लेख लिखा, तो कंटेम्प्रेरी जो सोसाइटी होती है, जो समकालीन समाज होता है, वर्तमान का जो समाज होता है, उस समय का जो सम-, सोसाइटी होता है, उनके जो सेंसिटिव इश्यूज होते हैं, जो संवेदनशील मामले होते हैं, उन मामलों को टच करना, छूना, उस, उस संवेदना को टच करने की जो कला है वो R.C. Hutchinson के पास है। और ये क्या करते हैं, एग्जिबिट करते हैं। एग्जिबिट का मतलब होता है प्रदर्शन करना, दिखाना। क्या दिखाते हैं? एन एक्सेप्शनल फ्लेयर। ये जो एक्सेप्शनल फ्लेयर है, जो असाधारण जो फ्लेयर है, जो स्वभाव है, ठीक है, मतलब समाज की जो कुछ बातें हैं, उस बातों को छूने का जो स्वभाव है वो R.C. Hutchinson के पास है। With all its contradictions and paradoxes, और समाज में जितने भी कंट्राडिक्शन हैं और जितने भी पैराडॉक्सेस हैं, कंट्राडिक्शन का मतलब होता है जो अंतर्विरोध है, जो विरोधाभास है, कुछ विरोधी बातें होती है समाज में जो आपको लगता है कि सही नहीं है, उचित नहीं है, उन बातों को, और जो कुछ पैराडॉक्सेस हैं, जो मिथ्याभास है, जो लगता है कि आपको झूठ है, बेकार है, अंधविश्वास है, उसके बावजूद भी आपको समाज के मान्यताओं की वजह से मानना पड़ता है। तो उन सारी चीज़ों को भी R.C. Hutchinson के लेख जो होते हैं वो अच्छे से छूते हैं, उनके बारे में बताते हैं। In The Pace for Living, ये जो चैप्टर है Pace for Living, जीवन की रफ्तार, R.C. Hutchinson captures the agony of modern man. R.C. Hutchinson जो है वो मॉडर्न मैन, जो आधुनिक इंसान है, आधुनिक ज़माने का जो इंसान है, उसका जो दुख है, उसकी जो पीड़ा है, उसको कैप्चर करते हैं, उसको इस, इस लेख में उन्होंने कैप्चर किया है, लिखा है। He brings out how the fast movement of men, things and objects hurts the normal rhythm. वो प्रदर्शित करते हैं, दिखाते हैं कि किस प्रकार, how the fast movement of man, जो इंसान की जो फास्ट मूवमेंट है, थिंग्स एंड ऑब्जेक्ट्स, वस्तुओं अन्य चीज़ों और अन्य वस्तुओं का जो फास्ट मूवमेंट है, जो तीव्र, जो उसमें जो बदलाव आता है, जो तेज़ी आती है, गति होती है, तीव्र गति, उसकी वजह से वो गतियाँ जो है, वो गति जो है, तीव्र गति, फास्ट मूवमेंट जो है, हलचल जो है, वो किस तरह सामान्य लय को, नॉर्मल रिदम को किस तरह से हर्ट करता है, चोट पहुंचाता है, बाधा पहुंचाता है। और एक्सर्ट्स अनड्यू प्रेशर, एक्सर्ट्स का मतलब होता है डालना और अनड्यू का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, अनुचित, बहुत ज़्यादा pressure on man, women and children. और ये जो रिदम है, जो फास्ट मूवमेंट है इंसान के लाइफ का, ये मन, आदमी, औरत और बच्चों पर किस तरह से बहुत अधिक प्रेशर, दबाव डालती है, उसके बारे में भी उन्होंने कहा है। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। I saw a play in Dublin, वो कहते हैं लेखक R.C. Hutchinson कि मैं, मैंने डबलिन में एक प्ले देखा, नाटक देखा, डबलिन जगह का नाम है। नोट लॉन्ग एगो, बहुत समय पहले नहीं, हाल ही में मैंने डबलिन में एक नाटक देखा, इन विच, जिसमें the chief character was an elderly, elderly corn merchant in a small Irish country town. एक आयरिश कंट्री में, देश के शहर में, आयरिश जो देश है उसके शहर में एक छोटा सा अनाज का व्यापारी, कॉर्न मर्चेंट, अनाज बेचने वाला व्यापारी के बारे में वो कहानी थी, वो नाटक था उसके कैरेक्टर के बारे में। He was a man of many anxieties, in his heart was dicky. वो जो व्यक्ति था, वो उसका जो दिल था, उसका जो हर्ट था, वो कई सारे एंग्जाइटीज़ से, बहुत सारी चिंताओं से भरा हुआ था। मान लो कि उसका जो हर्ट है वो डिकी है। डिकी का मतलब होता है गधा। जैसे गधे पर बहुत सारा सामान लाद दिया जाता है, घोड़ी पर बहुत सारा सामान लाद दिया जाता है, उसी तरह से उसका जो दिल था उस व्यक्ति का, वो नाटक का जो पात्र था, जो कॉर्न मर्चेंट, अनाज का जो व्यापारी था, उसका दिल भी कई सारे चिंताओं से भरा हुआ था। His nephew was cheating him, उसका जो नेफ्यू था, भतीजा था, वो उसे चीट कर रहा था, ठग रहा था। His wife had had the fantastic notion of spending ten euro on a holiday. और उसकी वाइफ जो थी, उसकी पत्नी जो थी, उसे एक फैंटेस्टिक नोशन था, एकदम मतलब ऐसा उसके दिल में उसका जो धारणा था, उसका जो विचार था, वो कैसा था कि हर एक हॉलीडे पर, हर एक हॉलीडे मतलब छुट्टी के दिन पर वो टेन यूरो डॉलर खर्चा करती थी, वो उसकी बीवी। और उसका भतीजा उसे ठग रहा था, और उसकी बीवी की आदत थी कम से कम दस डॉलर खर्चा करने का। अब गरीब आदमी बेचारा अनाज का व्यापारी क्या करेगा। ऑल टुगेदर, सब मिला करके, the pace of life was getting too much for him. ज़िंदगी की जो रफ्तार थी वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा थी।
And in a moment of despair, और निराशा के एक क्षण में, जब वो बहुत ज़्यादा निराश हुआ एक सीन में, वो निराशा के एक क्षण में he uttered a great cry from the heart, वो दिल से बहुत कराहते हुए उसके दिल से एक आवाज़ निकली, उसके मुंह से एक आवाज़ निकली, वो बुदबुदाया, बरबराया। क्या बरबराया? कहते हैं कि उसके दिल से निकली कि they tell me there is an aeroplane now that goes at one thousand miles an hour. वे लोग मुझे कहते हैं कि कोई हवाई जहाज़ है जो एक हज़ार प्रति मील के रफ्तार से उड़ रहा है। नाउ दैट्स टू फास्ट, और वो बहुत तेज़ उड़ रहा है। देखिए ये लाइन जो है, इस लाइन से कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है। ये लाइन फनी वे में बोल दिया होगा या लोगों को हंसाने के लिए, या लोगों को भले ही समझ में ना आए, लेकिन मेरी समझ में आ गया। लेखक कहते हैं कि मेरी समझ में आया। वो अब देखिए उसके बाद इस लाइन का वो वर्णन करते हैं क्या। फॉर मी, मेरे लिए, that was the most enchanting line in the play. मेरे लिए उस नाटक में ये जो लाइन था वो सबसे इंचेंटिंग था, सबसे ज़्यादा मुग्ध करने वाला, मोहित करने वाला लाइन था, ठीक है, दिल को छूने वाला लाइन था। द मैंस कंप्लेंट, उस, उस व्यक्ति का जो कंप्लेंट था, जो शिकायत थी, was so gloriously irrelevant to his own situation. उस व्यक्ति की शिकायत उसके सिचुएशन के हिसाब से बिल्कुल असंगत थी, बिल्कुल अलग थी वो लाइन, क्योंकि उसकी संग, उसकी जो स्थिति थी उस नाटक में, और उसने जो ये लाइन बोला कि एक हज़ार प्रति घंटे की रफ्तार से हवाई जहाज़ उड़ रहा है और वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, तो ये जो लाइन है वो उस सिच-, उसके सिचुएशन के हिसाब से, उसकी स्थिति के हिसाब से बहुत इररेलिवेंट थी, असंगत थी। एंड बिसाइड्स, और इसके अलावा, being comic, and besides being comic, और कॉमिक होने के बजाय, मतलब खुश होने या हंसने या मुस्कुराने के बजाय, इट स्ट्रक मी, उस लाइन ने मुझे स्ट्रक किया, मतलब मुझे झकझोर दिया। As a perfect illustration of the way the Irish get at subtle truths, एक जो एकदम परफेक्ट उदाहरण, एकदम एकदम पूर्ण उदाहरण मुझे मिला वहाँ पर, मैंने देखा किस चीज़ का उदाहरण, the way the Irish get at subtle truths by the most unlikely approaches. उसका जो सबसे ज़्यादा जो अनलाइकली अप्रोच था, ठीक है, मतलब जो असंगत असंभव दृष्टिकोण, अनलाइकली अप्रोच का मतलब होगा जो असंभव दृष्टिकोण था, किसका, एट सबटल ट्रूथ्स। सबटल का मतलब होता है मतलब एकदम हल्का फुल्का या जटिल, और ट्रूथ्स का मतलब होता है सच्चाई।
ठीक है, जिस तरह से उस आयरिश जो व्यक्ति जो था वो वो किस तरह से जो उसकी जो सच्चाई थी वो किस तरह से असंभव थी, ठीक है, असंभव अप्रोच था, एक अलग दृष्टिकोण था। You saw what the old man old fool meant, आपको आप आपको पता चल गया होगा कि उस बूढ़ा जो मूर्ख जो व्यक्ति था उसने क्या कहा। मतलब वो तुलना कर रहा है अपनी ज़िंदगी की एक एरोप्लेन से कि एरोप्लेन एक हज़ार रफ्तार से भाग रहा है, लेकिन उसकी रफ्तार जो है वो मेरी ज़िंदगी की रफ्तार से ज़्यादा नहीं है। मैं मेरी ज़िंदगी कितने रफ्तार से भाग रही है, मेरा दिमाग कितने रफ्तार से भाग रहा है, मैं क्या करूँ, मेरा भतीजा मुझे ठग रहा है, मेरी बीवी इतने रुपए खर्च कर रही है, मैं किस किस रफ्तार से कमाऊँ, किस रफ्तार से मैं चलूँ कि ये सारे जो काम है, ये सारी चीज़ें हैं वो पूरा हो सके। उस व्यक्ति के कहने का मतलब ये था। Not that I have any dislike of rapid movement myself, ऐसा नहीं है कि मेरे साथ जो रैपिड मूवमेंट होता है, जो एकदम तेज़ी से जो मेरे साथ जो बदलाव होता है, बदलाव मतलब मैं अभी कहीं पे हूँ, दोपहर में कहीं चला जाऊँगा, शाम में कहीं चला जाऊँगा, ये जो रैपिड मूवमेंट जो होता है मेरे साथ, मैं ऐसा नहीं है कि मुझे ये पसंद नहीं है, ठीक है। I enjoy going in a car at ninety miles an hour, मैं एक कार में नब्बे मील प्रति घंटा के रफ्तार से जाने में मुझे आनंद आता है। कोई कार नब्बे के रफ्तार से चल रहा है, मैं उसमें बैठा हूँ, मुझे आनंद आता है। So long as I am driving, भले ही मैं ड्राइव कर रहा हूँ, and so long as it is not my car, मेरी कार हो या ना हो, मैं ड्राइव कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, उससे मतलब नहीं है, मैं एंजॉय करता हूँ ड्राइविंग को। I adore the machines, adore का मतलब होता है इज्जत करना, प्यार करना। मुझे मशीनों से प्यार है, मैं मशीनों की इज्जत करता हूँ। दैट हर्ल यू, जिस मशीनों ने तुम्हें उछाल दिया, हर्ल का मतलब होता है खुशी से उछाल देना, ठीक है, एक चकरा देना दिमाग को, कि जिस मशीन ने तुम्हें चकरा दिया, खुशी से उछाल दिया। अबाउट एट बैटरसी, बैटरसी जो है वो दक्षिण मतलब जो बैटरसी जो है वो लंदन का एक सुंदर सा जगह है जहाँ पर बहुत सारे गार्डन्स हैं, बहुत सारा रेस्टोरेंट है, घूमने वाला जगह है। वो जो बैटरसी है लंदन का एक जगह, उसे मशीनों ने ही बनाया है दिन रात काम करके, ठीक है। तो मुझे मशीनों से, मैं इसलिए मशीनों की इज्जत करता हूँ जो मुझे बैटरसी जैसा जगह मिला। टू डाइन इन लंदन, मुझे लंदन में दोपहर का भोजन करना। Lunch in New York, New York में लंच करना। और next day seems to me a most satisfactory experience, और अगले दिन मुझे बहुत ही ज़्यादा संतोषजनक अनुभव प्राप्त होता है अगर मैं ऐसे करता हूँ तो, जाता हूँ इधर उधर घूमने फिरने के लिए। तो आई एडमिट, मैं मानता हूँ, I admit it excludes all the real pleasures of travel, मैं जो ट्रैवल का जो रियल प्लेजर है, मतलब यात्रा का जो सुखद, जो असली अनुभव है, जो असली आनंद है, उसे मैं इससे अलग रखता हूँ। यात्रा का आनंद ये नहीं है कि मैं दोपहर का भोजन लंदन में करूं और लंच मैं न्यूयॉर्क में करूं, यात्रा का असली अनुभव, असली रोमांच ये नहीं है। ये क्या है? The sort of fun you get from a country bus in Somerset or Spain. Somerset जो है वो दक्षिण पश्चिम इंग्लैंड का एक शहर है। इंग्लैंड के दक्षिणी पश्चिमी भाग में एक शहर है जिसका नाम है सोमरसेट। कहते हैं कि आप स्पेन में, स्पेन जगह का नाम है, स्पेन में या सोमरसेट के किसी बस में आप जा रहे हैं, ठीक है, तो उस उस बस में जाने का जो आनंद है वो आनंद, but it gives you a superficial sense of drama. लेकिन ये जो बसों में जो आप घूमते हैं या इधर उधर हम हमेशा भटकते हैं, जाते हैं, घूमते हैं, ये आपको एक सुपरफिशियल का मतलब होता है हल्का फुल्का, हल्का फुल्का ड्रामा का सेंस देता है, नाटक का अनुभव करवाता है। It was a sort of excitement our ancestors had to do without. ये एक ऐसा एक्साइटमेंट होता है, एक ऐसा अनुभव होता है जो हमारे पूर्वजों ने नहीं लिया। अब बताइए, ट्रेन में घूमने का आनंद, बसों में सफ़र करने का आनंद, एरोप्लेन में घूमने का आनंद हमारे पूर्वजों ने लिया? नहीं लिया, बिल्कुल नहीं लिया। वो लोग तो पैदल घूमते घूमते अपनी ज़िंदगी बिता दी, ठीक है, उनको तो पता भी नहीं रहा होगा कि एरोप्लेन क्या होता है, हवाई जहाज़ जो है, ट्रेन, बस, कार, मोटर गाड़ी, ये सब क्या होता है, उन्हें पता भी नहीं होगा, ठीक है। ये सारा आनंद हम लोगों ने लिया। And we might just as well accept it gratefully, और हम लोगों ने तो पूरे कृतज्ञता के साथ, पूरे एकदम खुश होकर के हम लोगों ने इस चीज़, इन चीज़ों को ग्रहण किया, एक्सेप्ट किया। उसके बाद कहते हैं कि नो, नहीं, where speed becomes something unfriendly, unfriendly to me, जहाँ पर स्पीड जो है, वो जो गति है, जीवन की जो रफ्तार है, वो जहाँ पर मुझे लगता है कि वो मेरे से अनफ्रेंडली है, मतलब मेरे लायक नहीं है, मेरे अनुकूल नहीं है, is where the mental activities of our time tend. कहाँ पर ऐसा होता है? जहाँ पर हमारा जो मेंटल एक्टिविटी है, हमारे समय का, हमारे जो समय जो चल रहा है, उस समय में जो हमारा जो मेंटल एक्टिविटी होता है, हमारा जो मानसिक जो कार्य होता है, हमारे हमारे दिमाग की जो काम करने की जो शैली होती है उस समय में, वो क्या करती है, वो ढल जाती है उस समय के अनुसार। जिस समय में हम काम कर रहे हैं उस समय में हमारा दिमाग भी ढल जाता है, और तब लगता है कि जो स्पीड है, जीवन की जो रफ्तार है, वो हमारे अनुकूल नहीं है, हमारे फ्रेंड की तरह नहीं है, तब हमें वो अनफ्रेंडली लगने लगता है। एज दे नेचुरली do, और हमेशा पता ही है कि समय हमेशा बदलता रहता है। To follow the pace of the machines, और मशीन के रफ्तार के साथ चलने के लिए समय का बदलना, खुद को बदलना ज़रूरी है। दुनिया अभी बहुत रफ्तार से चल रही है और हमें भी उस रफ्तार से आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है, तभी हम समय के साथ बढ़ पाएंगे, दुनिया के साथ बढ़ पाएंगे, नहीं तो हम काफ़ी पीछे छूट जाएंगे।
आगे कहते हैं कि आई स्पीक विद प्रिज्यूडाइस, मैं प्रिज्यूडाइस के साथ बोलता हूँ, मतलब पूर्व धारणा के साथ बोलता हूँ, मतलब बहुत कुछ सोचने के बाद मैं कुछ बोलता हूँ। बिकॉज क्योंकि I belong to the tribe of slow thinkers, कि मैं धीमी सोच वाले प्रजाति से बिलोंग करता हूँ। मेरा जो जन्म हुआ वो स्लो थिंकर्स वाले घरों में हुआ है, जिसकी सोच बहुत धीमी है, बहुत कम सोचते हैं। Those who are cursed with l'esprit de l'esclert, मतलब ऐसे लोगों, मैं उन लोगों में से हूँ जिन्हें इन शब्द से, इन शब्द का श्राप दिया गया है। देखिए एल स्प्रिट डी एल स्क्लेर्ट जो है वो क्या है, वो एक तरह का श्राप है और ये एक तरह का शब्द है जो इस्तेमाल उन लोगों के लिए किया जाता है जो मतलब जब कोई काम ख़त्म हो जाए और बाद में उसका उत्तर आपके दिमाग में आए। आप भी देखते होंगे कि जब आपका किसी के साथ कोई बातचीत होता है या कोई वार्तालाप होता है या आप किसी के साथ झगड़ा कर लेते हैं या कुछ ऐसी बातें होती है तो आपको बाद में याद आता है कि मैं उसको ये जवाब देता, मैं उसको ये कहता, मैं उसको वो कहता। तो ये जो बाद में जो उत्तर आपके दिमाग में आता है, इसी को फ्रांस के एक वर्ड, फ्रांस का ये वर्ड है एल स्प्रिट डी एल स्क्लेर्ट, इस वर्ड के द्वारा वो सूचित किया जाता है कि बाद में जवाब आपको आपके दिमाग में आता है कि काश मैं जो है वो ऐसे जवाब देता उसको। मैं उन लोगों में से हूँ कि मुझे बाद में जवाब याद आता है। People who light on the most devastating repartee, और ऐसे लोग जो लाइट मतलब प्रकाशित करते हैं, प्रकाश डालते हैं, सोचते हैं on the most devastating repartee, जो सबसे अधिक जो डिवास्टेटिंग रिपार्टी है, डिवास्टेटिंग का मतलब होता है हानिकारक या भयंकर, और रिपार्टी का मतलब होता है हाजिर जवाबी, ठीक है। Repartee about four hours after the party is over, जब पार्टी ख़त्म हो जाती है, जब कहीं पर कोई पार्टी चल रही है और पार्टी ख़त्म हो जाती है, उसके बाद चार घंटे के बाद हमें जो हाजिर जवाबी होती है, जो वार्तालाप होता है, उसमें हम पारंगत हैं। पार्टी के वक्त हमें कोई, मेरे दिमाग में कुछ नहीं आता है, लेकिन जब पार्टी ख़त्म हो जाएगी चार घंटे के बाद मेरे दिमाग में एकदम भयंकर भयंकर सवाल, भयंकर भयंकर बातें आती हैं, ठीक है। तो मैं थोड़ा स्लो थिंकर हूँ, ये कहते हैं। I am one of those, मैं उन लोगों में से हूँ who are guaranteed to get the lowest marks in any intelligent test. मैं उन लोगों में से हूँ जो किसी भी तरह के, किसी भी तरह के इंटेलिजेंस टेस्ट में, चतुराई बौद्धिक अगर टेस्ट होगा, बौद्धिक परीक्षा होगी, तो मुझे सबसे कम मार्क्स मिलेगा बौद्ध बुद्धि के मामले में। मैं उन लोगों में से हूँ। Because those test are all the ones, लेकिन वो सारे टेस्ट वही हैं आई हैव कम अक्रॉस, जो मुझे लगता है to be designed to measure the speed of your mind more than anything else. आप कुछ भी, किसी भी चीज़ की तुलना करने के लिए हमारा दिमाग जो चीज़ मापता है, जिस चीज़ के बारे में हमारा दिमाग सोचता है, उस चीज़ को समझने का प्रयास करना, ठीक है, उस चीज़ को कि किसी भी चीज़ से जो हमारा दिमाग की जो स्पीड है किसी चीज़ को मापने की, किसी चीज़ को सोचने की, उसको हमारे दिमाग को उस तरह से डिज़ाइन किया गया है, बाकी कुछ नहीं है। ऑब्वियसली बिल्कुल, we slow thinkers are terribly handicapped in the business of getting a living. हम लोग जो, जो स्लो थिंकर होते हैं, जो कम सोच वाले व्यक्ति होते हैं, वो टेरिबली हैंडीकैप्ड होते हैं, बहुत भयंकर रूप से विकलांग होते हैं। किस, किस मामले में हैंडीकैप्ड हैं, किस मामले में विकलांग होते हैं? In the business of getting a living, किसी जीविका को प्राप्त करने में, मतलब पैसा कमाने में, अपने जीवन यापन कर, करने के लिए जो कुछ कमाया जाए उसमें हम लोग बहुत पीछे हो जाते हैं, जो स्लो थिंकर्स हैं वो। But what I am thinking about just now is not so much the practical use of one's mind as its use of for enjoyment. मनुष्य का जो प्रैक-, दिमाग का जो प्रैक्टिकल यूज़ है, ठीक है, जो प्रैक्टिकल यूज़ है वो एंजॉयमेंट के लिए है, आनंद प्राप्ति के लिए है कि किस तरह से हम अपने आप को, अपने दिमाग को आनंदित करें, अपने दिल को, अपने मन को आनंदित करें, इसके लिए दिमाग का इस्तेमाल होना चाहिए, इसके लिए दिमाग का इस्तेमाल होना चाहिए, ना कि कोई जीविका प्राप्त करने के लिए या अन्य चीज़ों के लिए। ऐसा नहीं है। हमारे मन को, हमारे दिल को, हमारे दिमाग को सुख शांति कैसे मिले उस पर विचार करने के लिए मेरे हिसाब से मैं सोचता हूँ कि दिमाग का इस्तेमाल उस जगह होना चाहिए। उसके बाद है एज एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल लेते हैं। When I go to the cinema, जब मैं सिनेमा देखने जाता हूँ, I find myself in a hopeless fog, मुझे लगता है कि मैं एक होपलेस फॉग में आ चुका हूँ, निराशा भरे कोहरे में, जो कोहरा लगता है, जो धुंध लगता है, उसमें आ चुका हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है सिनेमा में। एंड आफ्टर टू और थ्री मिनट्स, और दो तीन मिनट के बाद I have to turn to my wife for enlightenment, मैं अपनी वाइफ की तरफ मुड़ता हूँ सम-, समझने के लिए कि वो मुझे समझाए, ठीक है। आई विस्पर, मैं बुदबुदाता हूँ, पूछता हूँ उनसे, is this the same girl as the one we saw at the beginning, ये वही लड़की है जो फिल्म के शुरू में आई थी। मैं पूछता हूँ फिल्म देखते देखते कि यार क्या वो वही लड़की है जो फिल्म के शुरू में आई थी। एंड she whispers back, और वो जवाब देती है, no there are three girls in this film, इस फिल्म में तीन लड़कियां हैं। अ टॉल ब्लोंड, एक लंबी सी, ब्लोंड का मतलब होता है, अ, जिसकी, जिसका बाल सो, सोने के रंग का, भूरे सोने के रंग और उसमें हल्का भूरा रंग मिक्स होना चाहिए, वैसी बाल वाली लड़की और नीली आंखों वाली लड़की को ब्लोंड कहते हैं, ब्लोंड गर्ल, ठीक है। ए शॉर्ट ब्लोंड और एक छोटी सी ब्लोंड गर्ल है। And a medium size brunette, brunette का मतलब होता है, अ, मतलब काले बालों वाली श्यामली लड़की, श्यामल लड़की, जो प्रश्याम हम लोग कहते हैं, हल्का काला, हल्का, ठीक है, उसको कहते हैं ब्रूनेट। तो ये तीन लड़कियां हैं इसमें। Call them A B and C, उन, उन्हें उनका नाम तुम ए बी और सी रख सकते हो। The hero is that man, और हीरो वो व्यक्ति है who takes his hat off, जिसने अपनी टोपी उतारी, व्हेन ही कम्स इंडोर्स, जब वो घर के अंदर आया और उसने जो टोपी उतारी वही इस फिल्म का हीरो है। He is going to fall in love with girl B, C and A in that order, और उसे, उम, प्यार होने वाला है इस तीनों लड़कियों से बारी बारी से, पहले बी से प्यार होगा, फिर सी से और फिर ए से। And so it proves to be, और ऐसा ही होगा, हम लोग देखते हैं। There you have a mind which has trained itself to work in high gear, though as a matter of fact it can work in other gears just as well. ये तुम्हारा ही दिमाग है जिसे ट्रेन किया गया है, ठीक है, प्रशिक्षण दिया गया है खुद से कि ये एकदम हाई गियर में काम करेगा। जैसे गाड़ी चलाते हैं हम तो एकदम टॉप गियर में गाड़ी डाल के एकदम उड़ा देते हैं सौ, डेढ़ सौ, दो सौ के रफ्तार में, उसी रफ्तार से हमारा दिमाग काम करता है, ठीक है। और वास्तव में हमारा दिमाग दूसरे गियर से भी काम कर सकता है। टॉप गियर में डालो तो गाड़ी बहुत ज़्यादा स्पीड चलती है, उसे कम गियर डालो, उसे कम गियर डालो, उससे कम गियर डालो, गाड़ी एकदम धीरे धीरे चलती है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने दिमाग को, आप अपने गाड़ी को किस रफ्तार में कंट्रोल कर सकते हैं। जिस रफ्तार में आप गाड़ी को कंट्रोल कर सकते हैं उसी रफ्तार में आप अपने दिमाग को भी कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे दिमाग को इस तरह से ट्रेन किया जाता है, ट्रेंड है हमारा दिमाग, ठीक है। अब देखिए फिल्म को समझने के लिए फिल्म कितने तेज़ी से चलता है। फिल्म आप जब देखते होंगे या कोई सीरियल या कोई गाना, कितने जल्दी जल्दी से जल्दी से फिल्म में हीरो आता है, हीरोइन आती है, मार होता है, ये होता है, बहुत कुछ होता है और एकदम जल्दी जल्दी तेज़ी से होता है। और आपका दिमाग एकदम तेज़ी से उस चीज़ों को समझते जाता है, समझते जाता है। ढाई तीन घंटे का फिल्म आप पूरे अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा दिमाग एकदम टॉप गियर में काम करता है उस समय। But my point is that, लेकिन मेरा पॉइंट ये है, most of my follow patients, मेरे जो बहुत सारे जो पेशेंट जो रोगी हैं या मेरे जो फॉलो करने वाले लोग हैं, इन द सिनेमा, सिनेमा में, do think fast enough to keep up comfortably with rapid changes of scene and action. वो जो सीन बीत रहा है और जो एक्शन हो रहा है उसमें जो रैपिड चेंज हो रहा है उनको कंफर्टेबली एकदम आराम पूर्वक उन चीज़ों को समझ पाते हैं, समझ लेते हैं। They think much faster than people did thirty years ago. और आज से तीस वर्ष पहले के लोगों से ज़्यादा ये लोग सोचते हैं, क्योंकि तीस साल पहले लोगों के पास इतनी पावर नहीं थी कि ये लोग इतना तेज़ी से सोच सके, लेकिन आज के डेट में जो लोग हैं वो उन लोगों से बहुत तेज़ी से सोच रहे हैं। They think much faster than people did thirty years ago. Possibly, possible है, संभव है, बिकॉज क्योंकि those who do not think fast in the high street nowadays, लेकिन जो लोग आज के दुनिया में, ये जो तीव्र गति से दुनिया बढ़ रही है उस दुनिया में जो लोग तेज़ी से नहीं सोच पाएंगे, नहीं सोच सकते हैं, may not get another chance in the world, उसे संसार में दोबारा मौका नहीं मिलेगा, टू थिंक सोचने का, at world to think at all, इस दुनिया पर, इस दुनिया के बारे में सोचने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिलेगा, जो दुनिया के रफ्तार में नहीं सोच पाएंगे। मतलब आप अपनी सोचन शक्ति को दुनिया के रफ्तार में लाइए, सोचिए, तभी आपका जीवन अच्छे से चल पाएगा। ठीक है, प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, bye bye, take care.